नमस्ते। ईयर वैक्स, कान का मैल। ये पिक्चर देखेंगे तो कान को तीन पार्ट करके डिवाइड कर सकते हैं। ये बाहर वाला, ये मिडिल वाला, ये सबसे अंदर वाला। बाहर वाला जो है एक्सटर्नल है, ईयर है, उसमें स्किन लाइंड है। ये स्किन लाइनिंग में आउटर वन थर्ड में दो टाइप का ग्लैंड्स है। ये ग्लैंड्स का सेक्रीशन जो है दो डिफरेंट रकम का ग्लैंड्स है, टाइप है। एक जो है वो पानी जैसा सेक्रेशन लाता है, दूसरा जो है लिपिड फैट जैसा सेक्रेशन लाता है। ये दोनों सेक्रेशन ये स्किन को ऑयली लुब्रिकेट करता है। जैसे मशीन्स कार में और जो मशीन्स में ऑयल्स डालते हैं वैसा लुब्रिकेट करता है और प्रोटेक्टिव फंक्शन दे, प्रोटेक्टिव फंक्शन भी करता है। ये सेक्रीशंस जो है उसके साथ में इधर ही थोड़ा हेयर सेल्स भी है। ये दो, दो सेक्रीशन ग्लैंड्स का सेक्रीशंस और पुराना हेयर्स और यहाँ का स्किन को जो पुराना स्किन है ये सब मिला के वैक्स फॉर्म करता है। मैं अब ये पॉइंट में कुछ बोलना चाहता हूँ। एक ही नॉर्मल स्किन जो जिस्म में स्किन है वो नीचे से ऊपर रिप्लेसमेंट होता है। नीचे ऊपर ओल्ड स्किन है, पुराना स्किन है, नीचे से नया स्किन ऊपर आके उसको रिप्लेस करता है। कान में ऐसा है कि नीचे से ऊपर ने अंदर ईयर ड्रम से नया स्किन फॉर्म होके ओल्ड स्किन को बाहर ढकल देता है। तो मानो इधर कुछ वैक्स है, कुछ मैल है, कुछ हेयर, पुराना हेयर पड़ा हुआ है, कुछ भी है, तो स्किन माइग्रेशन में वो सब बाहर आ जाए। ये नॉर्मल स्किन माइग्रेटरी एक्शन है कान में, ये सिर्फ कान में ऐसा है। तो ये तो थोड़ा लोग आके बोलते हैं डॉक्टर हमें वैक्स ज़्यादा है, हर तीन महीने छः महीने में निकालना पड़ता है, ये क्यों है और इसका नॉर्मल फंक्शन क्या है? तो इस वैक्स इज़ प्रोटेक्टिव, अंग बॉडी के लिए वैक्स चाहिए, वो प्रोटेक्टिव फंक्शन करता है, यानी कि वो जितना पुराना स्किन है उसको सब निकालता है माइग्रेटरी एक्शन के वजह से, और वो एसिडिक है इसलिए बैक्टीरिया वायरस फंगस को आने नहीं देता और ड्राई होने नहीं देता स्किन को। ड्राई, ड्राई हो गया तो इचिंग आता रहेगा, तो ऑयली कोटिंग बना के रखता है और साथ साथ में प्रोटेक्टिव लाइसोसाइम्स इम्यूनोग्लोबुलिन है, इसलिए बैक्टीरिया वायरस और जो भी है वो जल्दी में इन्फेक्शन नहीं आता। ये उसका फंक्शन। अभी थोड़ा लोग को ज़्यादा क्यों, कम क्यों, इसके पहले ज़्यादा क्यों, कम क्यों? ज़्यादा इसलिए क्योंकि ये हेरिडिटरी हो सकता है, एक। सेकेंड ये है कि जो पेशेंट स्ट्रेस ज़्यादा है, बहुत इमोशनल है, उनको अभी कुछ चाहिए, इमीडिएटली चाहिए, हर टाइम स्ट्रेस्ड अप रहते हैं, उनका सेक्रेटरी एक्शन भी ज़्यादा रहता है। वैसा ही जब भी वो कान में कुछ डाल के क्लीन करने की ट्राई करते हैं, ईयरबड्स डालते हैं, आ, की डालते हैं, कीचन के कुछ पार्ट डालते हैं, हेयर पिन डाल के क्लीन करते हैं, तो उधर का स्किन स्टिमुलेट हो जाता है, तो सेक्रीशन ज़्यादा हो सकता है। उसके साथ में ऐसा भी मूवमेंट ज़्यादा के वैक्स ज़्यादा जैसा हो सकता है। कभी-कभी क्या होता है कि वैक्स फॉर्मेशन नॉर्मल है, जो भी है, बट वो बाहर आ नहीं पा रहा, तो हमें लगेगा वो ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहा है। क्या होता है कि ये कान का, ये स्किन का मूवमेंट के लिए ये दोनों जॉइंट का मूवमेंट होना ज़रूरी है। टीएम जॉइंट बोलते हैं, टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट। जो डेंटिशन दांत ठीक नहीं है तो ये टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट ठीक से काम नहीं करता। जब ये जॉइंट ठीक से काम नहीं करता तो स्किन माइग्रेटरी इफेक्ट कम हो जाता है। जब कम हो जाता है तो नॉर्मल स्किन, नॉर्मली जो वैक्स है वो बाहर आ नहीं पाता, तो हमें लगेगा नॉर्मल वैक्स भी ज़्यादा लगेगा। अभी वैक्स दो टाइप का होता है, कलर रह के देखेंगे तो ब्राउन हो सकता है, नहीं तो येलोइश कलर हो सकता है। कंसिस्टेंसी रख के देखेंगे तो हार्ड हो सकता है, हो, हो सकता है, नहीं तो सॉफ्ट हो सकता है। पेशेंट का कंप्लेंट्स, सो हर पेशेंट बोलते हैं जो भी है तो वो बोलते हैं कि कान बंद जैसा लग रहा है, नहीं तो कान सुनाई नहीं दे रहा है। कम पेशेंट बोलते हैं कि खांसी ज़्यादा है और बेल जैसा कुछ साउंड कान में सुनने में साउंड आ रहा है। और बहुत कम पेशेंट बोलते हैं कि कभी-कभी चक्कर जैसा लग रहा है, डिजीनेस जैसा है। हम जब कान देखते हैं, एग्जामिन करते हैं तो वैक्स से भरा पड़ा हुआ है। अभी उसको अगर जो वो हार्ड है तो सॉफ्ट करके निकालना है। क्यों? क्योंकि हार्ड वैक्स निकालने के टाइम में उसका स्किन जो है कान का वो बहुत सॉफ्ट है और कान का पर्दा भी बहुत थिन है। हार्ड वैक्स जो है वो हार्ड वैक्स जो है उसको सॉफ्ट करना है। सॉफ्ट करने का चार मेडिसिन है। सबसे ज़्यादा पहले वाला मेडिसिन देके सॉफ्ट करेंगे। अभी वैक्स निकालने का बहुत सारा तरीका है। एक तरीका हुआ सिरिंजिंग, मतलब अब एग्जाम्पल देंगे तो कार वॉश जो करते हैं, पानी का वॉश डाल के करते हैं, ऐसा वार्म वाटर एक पर्टिकुलर टेम्परेचर में रख के वो पानी डाल के वैक्स निकालेंगे, उसको सिरिंजिंग बोलते हैं। दूसरा हुआ कुछ हुक रख के निकाल सकते हैं, सक्शन करके निकाल सकते हैं और फुल्ली ऑटोमेटेड मशीन रख के निकाल सकते हैं।
अभी ऐसा नहीं हुआ कि वैक्स देखें सब वैक्स को निकालना पड़ेगा। जब वो कंप्लीटली ब्लॉक करता है, नहीं तो पेशेंट को कंप्लेन है, जैसे कान सुनाई नहीं दे रहा है, कान में आवाज़ आ रहा है, नहीं तो कान में दर्द है, ऐसा है तो ही हम काम वैक्स निकालेंगे, नहीं तो वैक्स नॉर्मली है वो नॉर्मली काम करना, करना चाहिए और उसका फंक्शन प्रोटेक्टिव फंक्शन होता है। हर केस में सिरिंजिंग कर नहीं सकते। जब कान में, कान के अंदर पर्दा में होल है, छेद है, तो सिरिंजिंग नहीं करना चाहिए, पानी डाल के साफ नहीं करना चाहिए। करेंगे तो उसमें इन्फेक्शन हो जाता है। कान में ऑलरेडी इन्फेक्शन है, बाहर का कान में इन्फेक्शन है, तो भी सिरिंजिंग करके नहीं करना चाहिए, उसमें से भी इन्फेक्शन बढ़ सकता है। तो ऐसा कंडीशन में सिर्फ सक्शन करके क्लीन करना चाहिए। अभी लास्ट है कि अभी थोड़ा दिन के पहले कान का ऑपरेशन किया है, ऐसा है तो भी कान में सिरिंजिंग करके वैक्स नहीं निकालते। अभी टेक होम मैसेज, कान में बड्स, की चेन ऐसा कुछ भी डाल के कान क्लीन करने का फ़ायदा नहीं है, मत करो भी, क्योंकि पहले जैसा मैंने बताया था, कान एक सेल्फ क्लीनिंग मैकेनिज्म है। अंदर से स्किन माइग्रेट होके बाहर आके जो भी मैले वो खुद बाहर ढकलता है। हमें लगेगा कि हम वैक्स ईयरबड्स डाल के कान साफ करेंगे हर नहाने के बाद, स्नान करने के बाद। क्या होता है कि बाहर जो वैक्स है हम पुश करके ढकल के उसको अंदर कर रहे हैं। तो कुछ भी कान में डाल के साफ मत करो, वो अपने आप क्लीन हो जाएगा। ये है take home message. Thank you so much. शुक्रिया।